अगर आप गौर से देखने की कोशिश करेंगे तो leftist वो कीड़ा है, मतलब वो प्राणी है जो कि बाएं हाथ से खाता है, बाएं हाथ से धोता है, बाईं उंगली सबके काम में करता है और बाईं करवट ही सोता है। आओ ठाकुर, अगर समाज में सब कुछ राइट चल रहा हो तो कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनके पिछवाड़े में ज्वालामुखी भड़कने लगती है, ये राइट को छोड़कर लेफ्ट की ओर निकल लेते हैं। ऐसे लोगों को ही हम leftist कहते हैं। हालांकि भारतीय समाज में leftist की उतनी ही औकात है जितनी बॉलीवुड में अर्जुन कपूर की और एक अंगूर के गुच्छे में सड़े हुए अंगूर की। फिर भी समय समय पर अपनी उल्टी सीधी हरकतों से ये leftist समाज को ये एहसास दिलाते रहते हैं कि चूते अभी भी जिंदा हैं। आज हम ऐसे ही लेफ्टिस्ट्स के बारे में जानना चाहेंगे एक ऐसे परम ज्ञानी से जिन्हें साक्षात ब्रह्मा जी से ज्ञान प्राप्त हुआ है। दुनिया के किसी भी कोने में किसी तरह की घटना घट रही हो, कुछ भी हो रहा हो, इनको सब पता है। इनको हर फील्ड का एक्सपर्ट माना जाता है। इजराइल फिलिस्तीन की आपसी लड़ाई के टाइम में भी इन्होंने अपने श्रीमुख से एक अनुपम ज्ञान प्रदान किया था। इनका कहना था कि अगर फिलिस्तीन इजराइल पे हमला करता है तो इजराइल को उसी तरह से फिलिस्तीन पे हमला करने की आवश्यकता नहीं है,
तो इतनी पावर के साथ साथ इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी बढ़ जाती है। जो हमास जैसे लोग हैं जिन्हें इजराइल टेररिस्ट मानता है, अगर टेररिस्ट ग्रुप रॉकेट फेंकेंगे तो इन्हें भी उन्हीं की तरह रिस्पॉन्स करने की जरूरत नहीं है, इन्हें वायलेंस के रिस्पॉन्स में वायलेंस करने की जरूरत नहीं है उसी लेवल का।
क्योंकि इजराइल एक मोर पावरफुल कंट्री है, उसको मोर रिस्पॉन्सिबल बनने की जरूरत है। हालांकि ये अभी जर्मनी में रहते हैं, लेकिन मेरा मानना है कि इनको जर्मनी तब शिफ्ट हो जाना चाहिए था जब वहां पे हिटलर का राज था। अगर ये अपने श्रीमुख से उस समय भी दो तीन लाइनें कह देते तो शायद वर्ल्ड वॉर को टाला जा सकता था। हिटलर इनकी बातें सुन लेता। आपका ज्यादा वक्त जाया न करते हुए हम आपके सामने पेश करते हैं the one and only the great, दुनिया के विभिन्न चुटियों के द्वारा महान व्यक्तित्व के रूप में विस्थापित dhruv rathee. नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है dhruv rathee और आज मैं आपको लेफ्टिस्ट्स के बारे में बताऊंगा, क्योंकि मुझसे बेहतर लेफ्टिस्ट्स के बारे में कोई नहीं जानता। अगर आप गौर से देखने की कोशिश करेंगे तो leftist वो कीड़ा है, मतलब वो प्राणी है जो कि बाएं हाथ से खाता है, बाएं हाथ से धोता है, बाईं उंगली सबके काम में करता है और बाईं करवट ही सोता है। अगर किसी दिन गलती से ये दाएं करवट सोने की कोशिश करता है तो इसके सौ डॉलर तुरंत काट लिए जाते हैं, जो कि ओपोजिशन पार्टी से आने होते हैं। दोस्तों, वैसे तो मैं अपनी जर्मनी में रहने के बहुत सारे कारण बता सकता हूँ, जैसे कि जर्मनी एक बहुत ही अच्छी कंट्री है, यहाँ मौसम बहुत अच्छा है, यहाँ के व्यूज़ काफ़ी अच्छे हैं। लेकिन अगर आप मुझसे सच्चाई पूछेंगे तो मेरी इंडिया में रहने से फटती है, क्योंकि जिस देश के बारे में मैं हमेशा ही नेगेटिव बोलता हूँ, चाहे वहाँ कुछ अच्छा हो रहा हो चाहे बुरा हो रहा हो, उस देश में रहने से तो डर लगेगा ही। अगर मैं उस देश में रेगुलर रहूँगा तो मुझे पूरा यकीन है कि किसी न किसी दिन मुझे पेल दिया जाएगा। दोस्तों, मैं इंडिया के बाहर ही रहता हूँ, जर्मनी में ही रहता हूँ, फिर भी इंडिया के आंतरिक मामलों में हमेशा अपनी उंगल करता रहता हूँ। इसके पीछे मैं ये भी कह सकता हूँ कि ये मेरा पैशन है, लेकिन अगर आप एक शब्द में जानना चाहते हैं तो इसके पीछे एक ही कारण है, पैसा। अब मैं जर्मनी में रहता हूँ तो वहाँ के खर्चे चाहिए। अभी अभी मैंने एक नई गर्लफ्रेंड बनाई है जो कि फॉरनर है, उसके फैमिली वाले हैं। मैं व्लॉगिंग करता हूँ, जगह जगह घूमने जाता हूँ, कैमरा चाहिए, सेटअप चाहिए, कमरे के लिए पैसा चाहिए, गर्लफ्रेंड के खर्चे भी उठाने हैं, तो उसके लिए पैसे की बहुत ज़रूरत पड़ती है।
अब ये पैसे मुझे तभी मिलते हैं जब मेरे पीछे कोई स्क्रिप्ट पेला जाता है और मेरी जुबान से उन्हीं को शब्द बना के आगे ढकेला जाता है। दोस्तों, मैंने एक बार बिना स्क्रिप्ट पढ़े ये कह दिया था कि भारत से 370 खत्म होने के बाद भारत को बहुत बड़ा फायदा होने वाला है। अब मेरे 370 डॉलर काट लिए गए थे। उसके बाद से मैं काफी सतर्क रहता हूं और स्क्रिप्ट मिलने के बाद करीब दो दिन तक मैं उसे याद करता रहता हूं ताकि स्क्रिप्ट से बाहर मैं कुछ भी ना बोल सकूं। दोस्तों, मेरी फेवरेट एक्ट्रेस swara bhaskar हैं। अगर मेरा बस चले तो मैं मिस वर्ल्ड के साथ साथ ऑस्कर अवार्ड भी swara bhaskar को ही दिला दूं। हालांकि इंडिया में मेरे बहुत सारे दोस्त हैं, लेकिन परम मित्र के रूप में मेरे kunal kamra और swara bhaskar ही हैं। kunal kamra और मुझ में ज्यादा फर्क नहीं है, उसकी दाढ़ी बहुत बड़ी बड़ी है और मेरी हल्की छोटी है, लेकिन चुतिया के मामले में मैं kunal kamra से कहीं भी कम नहीं हूं। जी, मैं बहुत ही ज़्यादा आभारी हूं उन लोगों का जिन्होंने मुझे सब्सक्राइब किया, मुझे फॉलो किया और मेरी वीडियोस को देखते हैं। ये सब कुछ एक सपने जैसा लगता है, लेकिन कभी-कभी जब मैं सोचता हूं तो ये समझ पाता हूं भारत में 140 करोड़ में से कम से कम 40 करोड़ चूतिए तो होंगे ही। अभी मेरे सब्सक्राइबर करीब 6 मिलियन यानी कि 60 लाख ही पहुंचे हैं, तो मुझे उम्मीद है आगे चलकर करोड़ों में चूतिए मुझसे और जुड़ेंगे और मेरी आवाज़ और ज़्यादा बुलंद होगी। इतिहास गवाह है कि भारत में किसी भी बड़े राजा या बड़े आदमी के पतन में किसी न किसी निकम्मे और धोखेबाज का हाथ रहा है, जिसने अपने ही राजा और अपने ही लोगों को धोखा दिया है। एग्जाम्पल के तौर पे आप जयचंद को ले सकते हैं। अगर जयचंद ने मोहम्मद गौरी की मदद नहीं की होती तो पृथ्वीराज चौहान कभी नहीं हारता। इसी तरह भारत में अभी भी कई जयचंद हैं जो कि अपने ही देश के बारे में उल्टी सीधी बातें करते हैं और अपने ही देश की जड़ें खोदने में लगे हैं। मैं पूरी तरह से ऐसे लोगों के ऊपर ही टिका हुआ हूं और मैं उम्मीद करता हूं कि ऐसे लोग और भी मुझसे जुड़ते रहेंगे और मुझे काफ़ी अच्छा महसूस होगा।